कि है कि हेलो फ्रेंट्स वेलकुम तो और चैनल दिस पुलकी शर्मा लास्ट लेक्टर में हमने बारवी का सेकेंड चेप्टर कंप्लीट किया था आज हम बारवी का थर्ड चेप्टर विदुद्धारा स्टार्ट करेंगे बच्चों हिंदी मीडियों का अभी 11 का और इंग्ल जितने वी बंचे हैं वह अपने आज पास के सभी को साथियों को शेयर करें ताकि सभी बच्चों को लगे वापिस की रेगुलर क्लास सब्सक्राइब करें तो उम्मीद करते हैं कि जैसे आपने लास्ट लेक्ष्णों को प्यार दिया था अभी भी आप उनको वैसे ही प्य मतलब द्धारा का मतलब यह कि धारा को एक संदूर्से पॉइंट से डूसरे विटो तक लेके जाना है कि हम पावर पावर स्टेशन से उसको अपने घर कि लेके आते हैं कैसे लेके आते हैं हमारी वायर का अच्छा प्रेम होता है अगर चाहिए तो पुछालक की अगर अगर इलेक्ट्रों का फ्लो होता है कि अगर जा रहे हैं तो वो क्या है रेक्ट्रों का फ्लो होगा वो क्या कराएगा वितुद्धारा कर आएगा अब में क्या बोलेंगे Q अपान T ऐसे बोलेंगे अगर बोलेंगे एकांग समय में एकांग समय में इलेक्ट्रोन का बहना विदुद दारा कहलाता है ऐकांग समय का मतलब क्या हो गया ऑई बराबर में Q concluding मे Himself इसको कटी मशाना चाहिए कि अच्छा अच्छ आई बराबर में क्या हो गया Q आपन त्टी इसको मैंसे लिखते हैं डिकीव ऑपॉन डिटी कम समय की करते हैं जहां बो अब एक चीज बताएंगे की धारा बहती कैसे है मतलब विदुद्धारा कैसे लोग करती है हाओ कोशन है तो कोशन क्या है विदुद्धारा कैसे बहती है यह सबसे पहले जानेगे उसके बाद इसके बार में आपी चचर करेंगे एक बात बताते हैं जी आपको छोटी सी कहानी है बड़ी अच्छी कहानी है समझ आएगी और बड़ा इंटरस्ट बनेगा बड़े रोचक तरीके से समझाएंगे आपको बड़ा प्यास से समझाएंगे ताकि आपको स दूसरा पैटन मारते हैं चैन गुंगती है अच्छा पुराने के अधरत आजा होगी तो एक बात समझो जी हमने क्या किया यहां पर चार्ज छोड़ने स्टार्ट किये हमने क्या किया इलेक्ट्रों छोड़ने स्टार्ट किये और यहां से हमने क्या किया इलेक्ट्रों लेने स तो मुटी मुटी बात आकर बोली चाहे तो सब्साब हो दो मैं हमारे harmonis लगाते हैं मैं कि अब लेंटू जला तो हमने क्या लाइट लगा सब्सक्राइब कोलओ कि सब्पर अगर एक स्टेशन से आ रही है हमारे थर्मल प्लांटS जो प्लांट से आ रहे दूसरी हमारी जा रही सवड़ी सकिस्पर जा रही है। कि ऐसाहीं बॉलना चाह रही तो एक हमारे तार जा रही है चौ नुए दो तारे हम 되면 हमारे लगी होती कि आपको मैं हमारे लगी होती आपको ध्यान हो कादार WOMAN कि वह जा रही है और आपर इसको इसको इनिस करेंगे क्योंकि यह हमने समझाने के लिए आपको बताया है अच्छा सबसे पहली बात अब देखो अगर यह धारा जा रही है इस ताइप से और यह धारा वापीस ऐसे आ रही है हम बोल देते हैं उनका एक तरफ जाद यह आ रहे हैं अब इसके बीच में अगर हम बात पता है इस पूरे कौम क्या बोल देते हैं इस पूरे काम बोल देते हैं सरकिट है सरकिट कॉंसे वाला यह वाला ना कि एम बीपेस मुना वह गला ठीक है अभी सर्कीट हमने देखा पुरा सर्कीट बन गया सर्कीट जैसे पर गया तारे लगी बल्ब लगया स्विच लगया सब कुछ लगा दिया सर्कीट स्विच बना दिया अब एक बात बताओ मैं आपसे दो चीजी पुश्वर जा रहा हूं कि खुला सर्कीट खुला परिपत क्या होता है और बंद परिपत क्या होता है तो आप ऐसा बोल सकते हो गया खुला सर्कीट वो सर्कीट होता है जिसमें धारा नहीं जाती अभी समझाते हैं अगर इसको इंग्लीश में बोला जाएंगे इसको बोलेंगे अपन सर्कीट इसको बोलेंगे इसको बोलेंगे क्लॉस सर्केट इसलिए विटा कि अगर यह दो तारों की बीच में ने तार को काट दिया तो आप क्या बोलोगे सर यह रास्ता खुल गया तो धारा जाएगी यह नहीं जाएगी सर नहीं जाएगी अगर मैं सर्किट को मैं बंद कर देता हूं यह लोगी अब इस तार को इस तार को यहां से काट देता हूं मैं करता नहीं बता रहा हूं जी काट काट देती है तो कि स्केंदर फोटवें मैं लेजंगा कैसे हैं और यह जो जूड़ी हुई हैं अगर हेज्वी हुई है कि तो हम ने क्या बोला किसमें क्या है आने के कि क्या अगर खुला सफे परिपत होगा तो धारा नहीं जाए गी इवह परिपत बंद होगा तो धारा जायेगी तो आप यह मत बोलना कि शॉक्ट की बात कर रहा हो ah फिलो परिपत का मान क्या होता है धारा नहीं जाती और क्लोस का मान क्या मान को बढ़ाना है यहाँ पर मैंने एक इनसान को खड़ा कर दिया और मैंने क्या किया दारा की मान को बढ़ाना है तो यहाँ पर क्या करूँगा जो यह चक्री लगी हुई है पावर सेशन को क्या करूँगा इसके स्पीड क्या कर दूँगा बड़ा दुआ और जैसी बढ़ती जाएगी, जैसी बढ़ती जाएगी, एलेक्तों का flow क्या हो जाएगा, त्य जोना स्टर्ट हो जाएगा, और हमें क्या हो जाएगी, उतनी voltage का क्लियर बात किसी परगाडी परिशानी वाली बात तो नहीं है अच्छी अब यह देखो वापिस बात करते हैं एक आंग समय मुवेश्च का बहता है विदू धारा क्यलाता है विदुदारा कैसे फ्लो होती है हमने आपको बताया कि जैसे मानलोग आवर सेशन से हमें क्या है यह चाहिए तो हमारे घर तक आई तो हमने क्या कि आपको समझ आगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक बात अब इसके यह थोड़ी चर्चा करें चलो चर्था रहते हैं ठीक असर कर रहे है कि एरेज कर रहे हैं जी combin ते पी चाहिए अच्छा हमीं देखते हैं कि जो हमने बात किया है कि या अफ्मिकार पोन स्ट्क Let's बीख कर रहे हैं इस refers कर तिया हम स्ट्धिक का लिखने इंगे आई बराबर पर बेहार कि लेक्त ठीक बाद अच्छा इसको हम क्या लिखेंगे आवेश आपवान समय आवेश का मतलब क्या हो गया आवेश का मतलब हो गया नीचे लिखते हैं ऐसा ही जो मात्रक है इसका वो क्या लिखेंगे वो लिखेंगे हम आवेश का क्या हो गया Kulam और समय का क्या हो गया सेकेंड और इसका जो एक हमेशा एक मातरक होता है वो बोलते है M.P.Ar M.P.Ed नामक एक क्या था साइंटिस्क था विग्यानिक थे जी उन्होंने क्या प्रेश गता खोजगी थी और इसका नाम क्या पढ़ गया उनका सरनेम बढ़िया, वो क्या था, M-P-E-R, ठीक है जी, M-P-E-R क्या हो गया, इसका, ऐसा ही मतलग हो गया, अच्छा, जी कौन सी, ये वेक्टर क्वांटिटी है, मतलग वेक्टर है या सकेलर है, सदिश है, या अधिश है, तो हम क्या बोलेंगे, ये एक अधिश राशी ह है, अधिश राशी है, इसको बोलेंगे, सकेलर क्वांटिटी, ठीक है, सकेलर क्वांटिटी क्यों है, ये बात हम जानेंगे, सकेलर क्वांटिटी क्यों है, सकेलर क्वांटिटी, विदुत धारा, सकेलर, विदुत धारा, अधिश राशी है, सकेलर क्वांटिटी है, क्यों irm कि γ् После मान लो जैसे माल लो यह पा देगार यह यहां से तीन सेữa Fez तो अगर यह तो रखती मिले चाहिए सावन एंप यह पर 아pere कि तीन दिया एंप करती वेक्टर एंग का पालन नहीं करती तो हमने क्यां कि रभना दिये अगर आपसे कोई पुछे क्यों नहीं है थैक्टर क्यों नहीं है तो आप क्या बोलोगे कि विदुद्द्दारा बृद्द्दारा सद्दिश पाहिं का फोई पालन नहीं करती है ठीक है या योग के नियम का पालन नहीं करती है इस कारण यह है अधिश राशी के अंडर की राइष राशी के लातीई ठीक बात समझे हुझ समझना चाहिए इस अभिए राबर में क्या है कि मुझे नहीं करता है इसकारण कीस के योग का नियुक्reno जो है एडिशन का जो नियम है इसको लिओ देते हैं इसको लिपरेटें एडिशन एडिशन लू इसको परालब करतके है अधिशाशी कहला है अब आपauen कि अधिश लेंगेहा है थार्क थाड़व अब धारा गनत्व क्या होता है इसके बारे में चर्चा करेंगी अच्छ अब यह निख रहे हैं अधारा गनत्व क्या होता है अगर हम बोलें कि किसी भी चालक किसी भी चालक मैं लिख देता हूं डेफिनेचर लिख देता हूं ऐसे बोलते हैं किसी भी चालक के एक आंक अनुप्रस्त काट शित्रफल से निकलने वाली धारा का मान धारा घनत्व कहलाता है अब कैसे बोला जाएगा आप मानलो इलेक्ट्रिक फिल्ड जो है और वाली करंट है जो वो इस साइड में डिर्क्षन थेक्षा है अभी अमने बोला कि जो इसका एरिया है वो क्या है इस देरेक्षन j equals to i delta a i क्या है i क्या है current है और i delta a को क्या लिखेंगे delta a cos theta क्योंकि वो किसी angle पर क्या है मुढ़ गया तो हम क्या बोलेंगे j delta a cos theta बराबर में क्या आएगा i तो i बराबर में क्या आएगा j dot delta a आप चीजों को समझो जी मैंने क्या किया है मैंने यह किया है कि अगर लिखा जाए अगर लिखा जाए तो यह लिखा जाएगा कि धारा घनत्व धारा घनत्व एक सदिश राशी है अब चीजों को समझो जी अब मैंने क्या बोला कि किसी area की अंदर की बात कर रहे है कि किसी भी आरिये को किसी भीasures पड़ें लीखांँ बात करें उस सच जत्राड्र निकल रहे हैं अगर वह शेकवल मालो अगर मालो मालो यह से जापने करें अब मैंने क्या बोला सारी जो बात है वो किस पर डिपेंड करगी थीटा पर निरबर करगी आप थीटा पर निरबर कैसे ही करगी आपको मैं आपनी वाशना में बताता हूं जैसे अबने बोला कि कॉस थीटा की वेल्यू अगर आप 0 तो मान कितना आएगा एक आएगा अगर आप बोलोगे अगर 90 रखते हो तो मान कितना आएगा जिरू आएगा 90 का मतलब क्या होगा इसको ने परपेंटिकुल रख दिया मतलब लंवद रख दिया तो धारा का माना भी जहने देगा तो कम खराव जाएगा तो अंक्या बोलेंगे कि थीटा पर निरबर करता है या नहीं करता तो करता है यह साब बोल सकते हैं और जो धारा होती है रख दों यह गातनी है यह बता दिया क्योंकि जो यह है हमारे का इंढील का इसको क्या है इसको गराए तो समझाई धारा गन्क्रकत क्या होता है कि कि सिपने अनुपरस्त का रख शेतर न के लिए निकलने वाली मतल्य को इक जानफ यह वाल्याइक अगर साइट में लिखना चाहें तो अच्छा है शव्मक्राइं पने सक्ते हैं, जे बराबर जो होता है वो होता है धारा घंछणतों से दिनोड करते हैं, आई जो होता है इसको बोलते हैं विदुद्धारा और जो डेल्टा एंगे अनुपरस्थ कार्ड क्षेत्रफर्ण समझाई बात अनुपरस्थ कार्ड क्षेत्रफर्ण कोई प्रब्लम वाली बात नहीं हो नीश है कि मैरे हिसाप से तो बट्सेंपी मैंने लिखती है आपको याद है ठीक बात कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो आज का हमारा जो टापिक था वो क्या था धरा और धरा के नत्त तो होपफुली सबको समझ आया होगा जिन जिन बच्चों को समझ आया तो बहुत अच्छा है जिनको नहीं आया वो जो पुराने हैं वो बच्चे अपना जो लेक्चर से उनको प्रॉपर शेर भी किया करें और प्रॉपर देखा भी करें और जाए-जादा इसको फल आया करें ताकि आपको जल्दी जिद्धी बताएगी आपको जल्दी स्राटर्जी बताई जाएगी फिजिक्स में कैसे प जएले जाने है झाले जाएजी बताएगी